नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वीडियो है डेली स्वैग का, now every Pakistani love for Royal Enfield bike. तो जाहिर सी बात है भाई कि रॉयल इनफील्ड तो रॉयल इन्फील्ड है और पूरी दुनिया में उसके चर्चे हैं, सिर्फ भारत में नहीं पूरी दुनिया में। तो पाकिस्तान तो पड़ोसी और जाहिर है वहाँ पर आज भी सेवेंटीज़ के दौर के बाइक्स यूज़ हो रहे हैं, तो ऐसी बाइक्स तो उनके लिए ड्रीम से कम नहीं। चलिए देखते हैं पाकिस्तानी क्या कहते हैं।
रॉयल इनफील्ड की बाइक्स हैं। ये देखें, ये बाइक्स, ये देखें।
I think uh, these bikes are uh, relevant to America. I think
Royal Enfield की बाइक्स।
uh, I totally uh, unknown of uh, the uh, company you are telling.
चले बाइक्स की लुक देखने के बाद अंदाज़ा लगाया ना भाई।
Uh, actually, I'm not degrees, um, but some of the bikes uh, I've seen, especially uh, the bikes.
ये बाइक देखने के बाद क्या लग रहा है, क्या अगर ये ऑफर की जाए आपको तो क्या ये लेंगे?
जी बिल्कुल, क्योंकि इस तरह की ऑफ़र तो खुश नसीब वाले बंदे को ही मिलती है।
<laughs>
तो पाकिस्तान में जो है ना अब लोकल किस्म की बाइक्स हैं, अच्छी बाइक्स भी हैं तो, लेकिन
अच्छा, इस बाइक की प्राइस क्या होगी?
मेरे हिसाब से इस बाइक की कोई प्राइस होगी आ, पाकिस्तानी कीमत के मुताबिक कोई पंद्रह बीस लाख के करीब ही होगी।
अच्छा अच्छा, ये कंपनी बताऊं किधर की है?
जी बिल्कुल बताएं आप। कहाँ की?
बता दूं?
हाँ जी बिल्कुल बताएं।
अंदाज़ा लगाएं आप, दो तीन कंट्रीज का नाम ले लें जिसकी आपको लगती है बाइक है।
आ, मेरे हिसाब से जापानीज़ हो सकती है और अमेरिकन, उसके अलावा चाइना भी बना रही है अच्छी अच्छी बाइक्स। तो बाकी एग्जैक्ट जो है आपको पता ही है।
आप सोच भी नहीं सकते, मैं जब नाम बताऊंगा आपने शॉक्ड हो जाना है।
बिल्कुल शौक वाली बात है, क्योंकि बाइक्स तो बहुत अच्छी हैं और अभी ये पता नहीं है कि भाई कौन से जो कंट्री है वो उसे मेड कर रही है।
भाई ये इंडिया की बाइक्स हैं।
<laughs> ओके, आ, बहुत इम्प्रेसिव है और इंडिया वालों ने वाकई बहुत ही अच्छा काम किया है और वाकई बहुत इंजीनियर्स जो है ना।
ये देखें 1.9 लाख रुपीस की है ये।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
ये देखें ये वाले वन, अब अब आगे देखते जाएं, शॉक्ड होते जाएं।
और भी है रॉयल इनफील्ड हिमालयन, एक्स शोरूम प्राइस है दो लाख पंद्रह हजार रुपीज। एंड नंबर तीन पर है मेटेओर थ्री फिफ्टी, प्राइस है दो लाख रुपीज एक्स शोरूम।
दो लाख ये चेक करें यहाँ पर, ये बाइक कितने की होगी? ये जो दो लाख की बता रहा है, ये ये बल्कि बाइक ये वाली।
देखें पाकिस्तान में इंडियन करेंसी का डबल, उससे भी ट्रिपल आप कह लें। तो दूसरा ये है कि नो डाउट के इंडिया के अंदर बहुत सारे इंजीनियर्स और इंजीनियरिंग कंपनीज़ हैं और उन लोगों का वाकई इंटरेस्ट है। वो लोग काफ़ी आर्किटेक्चर पे काम करते हैं, उनका बहुत पैसा भी है और उन लोगों का शौक़ भी है। वो बहुत ज़ौक़ शौक़ वाले लोग हैं।
अच्छा, ये वाले बाइक्स आपको पता है अमेरिका तक, अमेरिका को एक्सपोर्ट होती हैं। इसके शोरूम अमेरिका में भी हैं, इसके शोरूम अगर मैं बात करूं जापान के अंदर भी हैं। इसके शोरूम ये देखें ना, बल्कि बाइक्स हैं जो अमेरिकन स्टाइल के बाइक्स हैं, जिसे आप यूके स्टाइल भी बोल सकते हो। कितने को बल्कि बाइक, ये चेक करें ज़रा।
जी बिल्कुल, बहुत हैवी किस्म की बाइक है नो डाउट। और जब ये रोड पे आती है तो मुख्तलिफ़ लोगों को जो है ना ये नज़ारा कैच करना पड़ता है।
लेकिन एक्चुअली जो है ना, मैं क्योंकि बहावलपुर से बिलोंग करता हूँ तो मैं वहाँ की थोड़ी बहुत स्टोरी बताना चाहूँगा।
जी।
तो जो हमारे वहाँ के जो नवाब थे ना, तो वो गए एक शोरूम पे, वो रोल्स रॉयस का शोरूम था।
अच्छा।
तो रोल्स रॉयस उस टाइम की सबसे महंगी तरीन गाड़ी थी। तो नवाब, क्योंकि जिस तरह मैं भी लोकल गेटअप में आ गया हूँ, I know that I am not well dressed, लेकिन फिर भी मैं मतलब मैंने ऐसा चाहा कि यार थोड़े बहुत जो है ना इंटरव्यू या भाई से मुलाकात कर, करते हैं। तो वो भी नवाब भी जो है ना अपने और किस्म के गेटअप में गया वहाँ पे। तो उसने कहा कि बाबा जी आप कहाँ से आए हैं और ये जो आप देख रहे हैं इसके देखने के भी पैसे हैं। तो उसने जो है ना कंपनी के मालिक ने कहा कि इसको बाहर निकाल के ना इस बंदे को बाहर फेंको जाके। वो उस टाइम चुप करके चला गया। बाद में वो अपने गेटअप में आया, अपनी फ़ौज अपने जो, क्योंकि ज़ाहिर है वो उधर का नवाब था, इलाके का बहुत अमीर तरीन था। तो वो आया, उसने आके उसके सामने बैठा और कहा कि तुम्हारे शोरूम में जितनी भी रोल्स रॉयस हैं ना, ये सारी की सारी बिक गई हैं और इस कंपनी वालों को फ़ोन करके कहो कि इस तरह की गाड़ी दोबारा नहीं बनेगी। उसने वो सारी गाड़ियाँ रोल्स रॉयस अपने साथ बुक करवाई, साथ ले गया उस कंपनी के मालिक को भी अपने साथ, और जाके पूरे बहावलपुर का कचरा साफ़ करवाया उससे।
अच्छा,
तो उसने उस मालिक को सिर्फ ये दिखाना चाहा कि भाई आप मेरे गेटअप पे जा रहे थे, लेकिन जो मेरी
ये कहानी तो सुनी सुनाई लगती है, लेकिन ये पाकिस्तान के बहावलपुर से कैसे आई भाई? दर्शकों आप लोग कुछ समझ रहे हो? ये नया चूरन पता चला मुझे, या हो सकता है कहीं हुआ हो, लेकिन ये बिल्कुल एग्जैक्ट कहानी तो हमारे भारत की है। I think Alwar के राजा थे या जयपुर के राजा थे, अब मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है। और ये तो डॉक्यूमेंटेड है, भारतीय राजा थे, वो गए थे और उन्होंने कचरा ढुआया था उन गाड़ियों से। बाद में उन रोल्स रॉयस वालों को समझ में आया कि भाई साहब ये तो बड़ा बड़ी भारी गलती कर दी थी हमने। और ये बिल्कुल वैसी ही कहानी है कि वो राजसी नहीं, वो नॉर्मल कपड़े पहन के गए थे उस शोरूम में, और बाद में वो राजा वाले, ये तो इंडिया की, इंडिया के राजा की है भाई। और ये कहानी नहीं, ये हकीकत है। हो सकता हो सही हो, मतलब मुझे जानकारी नहीं है, बहावलपुर के बारे में मैंने कभी नहीं पढ़ा। ये एग्जैक्ट चीज तो भारत से हुई है। और अगर ये कहानी सच्ची है तो मैं अपने शब्दों के लिए पहले से ही माफी मांग लेता हूं, लेकिन अगर ये कहानी सच्ची नहीं है आपकी, क्योंकि भारत वाला तो मैं जानता हूं।
थी उस पर आप नहीं गए, आपने मुझे नहीं पहचाना।
ज़बरदस्त। चलें, ये तो हमारे बाप दादा की तारीख थी, अब जो हकीकत है उस पर आ जाते हैं। अभी जो हालात हैं हमारे, हम 600 अगर मैं बात करूं, हमारे पास जो चल रही है 60 सीसी बाइक 125 चल रहा है ज़्यादा से ज़्यादा।
हाँ जी बिल्कुल जी।
क्या कहना चाहेंगे, हम इससे ऊपर क्यों नहीं जा रहे? इंडिया के अंदर तो ये मैंने रॉयल इनफील्ड के बाइक जो दिखाई, इसके अलावा वो इलेक्ट्रिक बाइक चला रहे हैं, वो इलेक्ट्रिक वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ शिफ्ट हो गए। हम अपनी सोच को कब अपग्रेड करेंगे?
देखें, हमारे मुल्क की पहली बात है कि ऐसी पोजीशन नहीं है कि हम जो है ना किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर में जो है ना तरक्की करें यकदम से। हमारे मुल्क को काफ़ी टाइम लगेगा। और दूसरी बात यह कि हमारे मुल्क में महंगाई उस कदरे बहुत ज़्यादा है इंडिया के हिसाब से। वहाँ पे इनकम है और चीज़ भी उसी हिसाब से उन लोगों को मिल जाती है। यहाँ पे इनकम बिल्कुल नील है और बाइक्स की प्राइस आप देख रहे हैं कि ढाई लाख के करीब अब जो है ना वन टू फाइव गई हुई है। और ढाई लाख किसी के पास अगर नकदी नहीं है तो ज़ाहिर है वो इंस्टॉलमेंट में जाएगा। जो इंस्टॉलमेंट में अगर वो लेने की कोशिश करता है तो वो चार पाँच लाख की जिसे वन टू फाइव मिले तो वो इससे एक्सपेंसिव बाइक वो कितनी कर लेगा।
ये बाइक्स देखने के बाद अगर आपको मौका मिलता है ये सस्ती तरीन बाइक दो लाख रुपए की इतनी बल्कि और इतनी अच्छी बाइक लेने का, क्या आप लेना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, हर बंदे का शौक़ होता है कि मेरे पास एक अच्छी गाड़ी हो।
अगर ये पाकिस्तान में होती तो कितने की होती?
आ, मेरे हिसाब से अगर इंडिया में ये पाँच लाख की है, हाँ इंडिया में ये दो लाख की है तो पाकिस्तान में मेरे हिसाब से कोई छः एक लाख तक की होगी।
पाँच लाख की नहीं, दो लाख की है। आपको लगता है कि छः लाख पाकिस्तान के जो हमारे इंडिया के अंदर जो मारुति गाड़ी है, आपको पता मारुति सुजुकी जिसे बोलते हैं, वो वाली ढाई इंडिया में ढाई लाख की, यहाँ पर इकतीस लाख की है।
जी बिल्कुल, तो उसी हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि ये उससे भी ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी जितना आप कह रहे हैं।
बहुत ज़्यादा भाई हमारी ड्यूटी बहुत ज़्यादा, इनकम टैक्स बहुत ज़्यादा लगा देते हैं। तो बहुत अच्छा लगा बात करके, थैंक यू सो मच. कैसे हैं आप?
अल्लाह का शुक्र।
सर नाम क्या आपका?
तारिक महमूद, एडवोकेट हूँ।
क्या करते हैं? ज़बरदस्त हो गया। सर बात करने का आपसे पर्पस मेरा ये है, अगर मैं बात करूं डेवलपमेंट के लिहाज से, अगर मैं तरक्की के लिहाज से बात करूं, अगर मैं कंपैरिजन करूं अपने पड़ोसी मुल्क, किसी भी पड़ोसी के साथ कंपैरिजन कर ले, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया, कौन सा मुल्क टेक्नोलॉजिकल लिहाज से अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिहाज से ज़्यादा रिच है?
इंडिया,
इंडिया। Why India?
क्योंकि वहाँ की टेक्नोलॉजी हायर है, वहाँ पे पूरी दुनिया से लोग आके पूरे ममालिक इन्वेस्ट करते हैं।
सर मैं यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बाइक्स की, सर हमारी बाइक्स इतनी पुरानी खस्ता हालत में छः सौ साठ सीसी और वन टू फाइव ही चल रही हैं, लेकिन अगर मैं दूसरी तरफ इंडिया की बात करूं तो ये तो 2000 में ही उन्होंने ये चीज़ें ख़त्म कर दी थी। उनकी तो बाहर बड़ी लग्जरी किस्म की बाइक चलती हैं। क्या वजूहात है कि हमने अपने बाइक्स को क्यों नहीं अपग्रेड किया वक्त के साथ साथ?
ज़ाहिर बात है जी, हमारे लोगों के दरमियान इतने जो पेइंग कैपेसिटी है वो कम है, ठीक है, हमारे मुल्क का और उसके इंडिया का आप कंपैरिजन करें तो हमारे मुल्क में महंगाई की रेशो बहुत ज़्यादा है। एक दिन एक चीज़ की प्राइस कुछ होती है, वेरी नेक्स्ट डे कुछ और होती है, और वहाँ हमारी निस्बत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है।
2000 में ही उन्होंने ये चीज़ें ख़त्म कर दी थी। उनकी तो बाहर बड़ी लग्जरी किस्म की बाइक चलती हैं। क्या वजूहात है कि हमने अपने बाइक्स को क्यों नहीं अपग्रेड किया वक्त इसके बारे में? तो यहाँ पर मेरे पास कुछ बाइक्स है भाई, आप देखिएगा ये कौन सी कंपनी की कौन सी कंट्री के बाइक्स होंगी।
जी। यार ये वाह इंटरेस्टिंग बाइक्स है यार, देखने में तो बहुत अच्छी लग रही हैं।
अच्छा
तो वैसे ये रॉयल कंपनी की है और आई थिंक रॉयल जो गाड़ीज भी आती हैं वो भी काफ़ी कॉस्टली होती हैं, तो आई थिंक वही होगी और मेरा मानना तो यही है, बाकी आप बेहतर जानते हो।
अच्छा, रॉयल कौन सी कंपनी है?
रॉयल है यार वो आ, आसान सा नाम है।
अच्छा, कौन सी कंट्री की है, चलो ये बता दो।
कंट्री हाँ अमेरिका।
ये अमेरिका की ये बाइक्स लग रही हैं आपको?
आई थिंक मुझे लग रही है।
अच्छा, तो ये भी ये भी इसी की कंपनी की है, रॉयल इनफील्ड की है।
हाँ।
रॉयल इन्फील्ड पता कौन सी कंट्री का है?
यही तो कह रहा हूँ अमेरिका का होगा आई थिंक.
अमेरिका का होगा।
हाँ।
फिर से देखो ये बाइक्स की शेप देखकर क्या वाकई में अमेरिका में इतनी बल्कि बल्कि बाइक्स यूज होती हैं?
वहाँ ही हो सकती हैं, इंडिया ने पहले वैसे तो बनाई है बाइक्स, लेकिन इंडिया में ऐसी नहीं हो सकती, कभी भी नहीं हो सकती।
नहीं हो सकती?
नहीं हो सकती।
क्यों नहीं हो सकती भाई?
वैसे तो यार को, कोशिश कर रही है, इंडिया भी काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस कर चुकी है, उनकी इकॉनमी भी काफ़ी ग्रोथ कर चुकी है, तो मुझे लगती नहीं यार इंडियन को वैसे हो भी तो हम नहीं मानेंगे ना।
नहीं मानेंगे।
<laughs> मुखालिफ को तो हम वैसे भी नहीं मानते, चाहे बड़ा भी चला जाए।
अच्छा भाई ये इंडिया ही है।
हम मानेंगे नहीं ना यार, <laughs> आप चाहे बता दें हम मानेंगे, वो भी हो ना जो आप कह भी देना कि है और वो खुद भी अगर कह दे हम नहीं मानेंगे। जैसे अब नवाज शरीफ है, लोग वो नवाज शरीफ खुद भी अगर कह देना कि मैं चोर हूँ, हम मान लेंगे। <laughs> इसको मान लेंगे, इमरान खान को नहीं मानेंगे।
इसको नहीं, इमरान खान को नहीं मानेंगे। तो भाई ये ओरिजिनल में इंडिया की विदाउट मजाक के अलावा ये रॉयल रॉयल फील्ड इनफील्ड ये इंडिया की अपनी बाइक्स हैं। ये पता है कब से बना रहे हैं?
नहीं, ये नहीं आइडिया।
भाई बुलेट इनकी बाइक थी इतनी कुछ ज़्यादा हर बंदे का अभी भी क्रेज है बुलेट इनकी बाइक।
यार इंडिया का नाम लेना ना तो इंटरव्यू खत्म कर दो, मैंने इंडिया का नाम नहीं लेना यार।
ये क्यों?
यार हम उनसे ना काफ़ी ज़्यादा नफरत करते हैं यार।
अच्छा, नफरत करते हैं। एक कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
एम फिल।
एम फिल कर रहे हो। तो आ, क्या वजूहात है इतनी नफरत करने की? आ, बात आपस की बात है, बता दो आज।
आपस की बात है तो हम आपस में ही करें ना यार, ये सब क्यों देख रहे हैं?
वो तो फिर आपकी अपनी राय है ना, वो बतानी है आपने कि नफरत क्यों करते हो, पूरी दुनिया को पता चले।
जी पहली बात तो ये है कि वो गैर मुस्लिम है और हम मुस्लिम हैं, सबसे
तो इसका मतलब ये हुआ कि चूंकि आप नॉन हिंदू हो तो हम आपसे नफरत करने लगे, आपका ही फॉर्मूला। फिर तो नहीं कहोगे ना कि यार गलत नफरत करते हैं यार भारत के लोग। आप नॉन हिंदू हो तो हम नफरत करने लगे ना, जो आपने कहा कि जो वो नॉन मुस्लिम है। पहला पॉइंट सही है ना? तो आज से हम भाई नफरत करेंगे आपसे क्योंकि आप नॉन हिंदू हो।
पहली बात तो ये है, और दूसरी बात वो जो कश्मीर पे जुल्म सितम कर रहे हैं हम उसके अगेंस्ट हैं।
दूसरी बात, आप बलूचिस्तान में जो जुल्म कर रहे हो हम उसके अगेंस्ट हैं। बलूचिस्तान के युवाओं को मारा जा रहा है, उनको गायब किया जा रहा है और अभी भी बलूचिस्तान में बड़े पैमाने पर रैलियां निकाली जा रही हैं, बड़े पैमाने पर लोग सड़कों पर हैं, बड़े पैमाने पर लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन कोई नहीं सुन रहा उनकी। और ये प्रोटेस्ट आज से नहीं चल रहे हैं, ये सालों से प्रोटेस्ट चल रहे हैं और इधर थोड़े तेज हो गए हैं, नए मामले आए हैं तो तेज हो गए ये प्रोटेस्ट। तो मैं भी इस मामले में फिर आपसे नफरत करता हूं। तो दूसरा पॉइंट भी बोल दिया मैंने, ठीक है ना?
उन्हें ये नहीं करना चाहिए था। और
यार आप एक एम फिल करने वाले बंदे का ये कॉन्सेप्ट है कि वो मुस्लिम है तो उनको रिस्पेक्ट दूंगा, नो नहीं होंगे तो नहीं दूंगा।
अच्छा, आप ये भी सिनेरियो देखना चाह रहे हैं कि हमें उनकी ये मुस्लिम होने के अलावा भी उनकी क्यों रिस्पेक्ट करनी चाहिए और क्यों नहीं करनी चाहिए। तो ये देखें, हम जो है ना, हम अगर मुसलमान हैं तो हम मोमन लोग होते हैं, ठीक है ना। इस्लाम के जो पॉइंट ऑफ व्यू में चले जाए ना तो हम मोमन लोग हैं। हम ना अपना जो गैर मुहज़्ज़ब ही होगा ना, हम उसको भी जैसे कि तरजीह देते हैं। हज़रत वसल्लम ने तो काफिर का जूठा भी पी लिया था ना, उसने गिलास में दिया तो उसी गिलास में खुद पी लिया था। हम वो मुसलमान लोग हैं, हम उनकी इबादत जो है ना हम गिराते नहीं हैं। काफिर को हक है वो अपनी नमाज़ पढ़ सकता है, काफिर को ये भी हम देते हैं कि वो अपने हक के लिए एहतजाज भी कर सकता है।
फिर ये अहमदिया मुसलमानों की मस्जिदों को क्यों तोड़ते हैं आप लोग भाई साहब, एमफिल करने वाले भाई साहब? पाकिस्तान के अहमदिया मुसलमानों को अगर आप उन्हें काफिर मानते, वैसे तो आपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कानून बना दिया कि अहमदियाओं को हम मुसलमान नहीं मानेंगे। बताइए, एक इंसान ने कानून बना दिया कि वो मुसलमान नहीं है, जबकि उनकी मस्जिदें आप तोड़ी जाती हैं ना, फिर काहे तोड़ते हो बे? फिर कॉन्ट्राडिक्शन आ गया, फिर आप ये छापने पर लग गए कि हमारे में तो ये कहा गया, ये कहा गया, यहां पे आप छाप देते हो लेकिन एक्शन आपको सपोर्ट नहीं करते। हिंदू, सिख, ईसाई, इनकी तो बात ही छोड़ दो, अहमदिया मुसलमानों के साथ आप लोग क्या करते हो? उनकी इबादत गाहें तोड़ते हो, उनको मारते हो, उनको चूंकि आप मेजोरिटी में हो तो अपने अपनी ताकत दिखाकर आपने अपने आईन में लिख दिया कि हम इसे नहीं मानेंगे। कल को आप कह दोगे कि हम इनको तो इंसान ही नहीं मानते हैं, अपने आईन में लिख दोगे आप। ये करते हैं आप लोग, इसलिए मैं कहता हूं बड़े दोगले हैं आप लोग। ये डुबल चेहरा फौरन आप लोग एक्सपोज हो जाते हैं।
हमारे लोगों को क्यों नहीं होता ये? उन लोग
आपको आ, कल की न्यूज़ पता क्या हुआ है?
क्या हुआ है?
कश्मीर के अंदर एक पुराना मंदिर है हिंदुओं का, उसको डिमोलिश करके वहाँ पर कॉफ़ी शॉप बनाने लगे।
हाँ।
तो ये ये कहाँ की बात कर रहे हो आप? उससे पहले कि अगर मैं बात करूं जड़ांवाला के अंदर पूरे के पूरी बस्ती जला दी हमने, हम मुसलमान हैं फिर भी। अगर मैं बात करूं कराची के अंदर दो मंदिर हमने डिमोलिश किए, फिर भी हम बहुत अच्छे मोमिन हैं, बहुत अच्छे मुसलमान।
देखिए हम, हमारा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन तो नहीं यही कहता।
एम फिल करने वाले बंदे की ये सोच है यार, क्या हो गया?
नहीं, मेरी बात सुने।
बात सुनो, बात सुनो मेरे भाई हो, मेरे मेरे बड़े मेरे बड़े ही मोअज़्ज़िज़ भाई हो आप।
जी जी
आप जब तक किसी को रिस्पेक्ट नहीं दोगे, हमारी सोच अगर ये है कि भाई ये मुसलमान होगा मैं इसे इज्जत दूंगा, ये नॉन मुस्लिम है तो मैं इसे रिस्पेक्ट नहीं दूंगा, तो क्या लगता है कि हमारी दुनिया में वैल्यू होगी?
जी बिल्कुल, ये तो है जी। नहीं, ऐसे तो नहीं हो सकता।
नहीं हो सकता ना।
जी बिल्कुल,
आप अगर किसी को वैल्यू दोगे नहीं, किसी को आप एक्सेप्ट नहीं करोगे, तो आपको कौन करेगा?
ये तो है, पहले एक्सेप्ट करना पड़ता है किसी को।
तो किसी को बुरा कहना चाहिए?
आई थिंक नहीं कहना चाहिए, लेकिन दिल नहीं मानता यार उन लोगों को अच्छा कहने को।
हमें ये आपकी गलती नहीं है, हमें पढ़ाया ही इतना गलत गया है, हमें बताया ही इतना गलत गया है।
यार जैसे देखें ना, हम मुताला पाकिस्तान में जितना ज़्यादा हमको दिखाया जाता है कि सुई गैस जो है, सुई का इलाका बलोचिस्तान से हमें वहाँ से सुई गैस मिली है, जितनी ज़्यादा ज़खायर वहाँ पे दिखाए जाते हैं, बुक्स में भी बताए जाते हैं, वैसे हकीकत में तो नहीं है हमारे पास ये चीज़ें हैं।
नहीं है, हमें पढ़ाया,
तो हमें जो जो बताया जाता है हम तो वही बताएंगे ना यार।
गलती इनकी नहीं है भाई, गलती बिल्कुल भी मैं कहूँगा आपकी बिल्कुल भी नहीं है। आप हमारे सोशल स्टडी की किताब पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है, पढ़ाया गया है कि हिंदू जारियाना दुश्मन, सिख जारियाना दुश्मन, आ, और हम मुसलमानों का बेरहमी से कत्लेआम किया। जब इस तरह की बातें हम अपनी किताबों में बच्चों को पढ़ाएंगे तो भाई यही पैदा होंगे, ऐसे ही मेंटालिटी हमारी पैदा होगी दुनिया के अंदर। फॉर एग्जांपल का ये वीडियो आपकी दुनिया पूरी देखती है, अब चली जाती है, वीडियो वायरल हो जाती है। जब वो दुनिया में कोई नॉन मुस्लिम, कोई हिंदू ये वीडियो देखेगा तो उसकी सोच क्या बनेगी हमारे लिए कि भाई पाकिस्तानी तो ये सोच रखते हैं हमारे लिए। वो तो जब आप किसी को अच्छा नहीं कहोगे तो वो आपको बदले में अच्छा कहेंगे।
नहीं
बिल्कुल यही सोच तो मैंने दिखाई, क्योंकि पाकिस्तान एक नॉन हिंदू देश है तो हम उससे नफरत करते हैं। जो फॉर्मूला आपने लगाया है वही फॉर्मूला मैंने लगाया है। न्यूटन का तीसरा लॉ है, जो एक्शन होगा ठीक उसी बल का रिएक्शन भी होगा।
यार ये बात तो है कि उन लोगों ने काफ़ी जो है ना अपने आप को स्टेबल किया है, उन्होंने अपनी इकॉनमी को ग्रोथ किया है, लेकिन ना दिल नहीं करता मानने को, बस ये बात है ना। बाकी तो उनकी काफ़ी ज़्यादा है, देखें उन्होंने अपनी इकॉनमी को जिस तरह ग्रोथ की है, हमारी इकॉनमी तो हो ही नहीं सकती। हमारे मुल्क में इन्फ्लेशन होते जा रही है, पता ही नहीं चलता कि आए दिन जो है
पता क्यों नहीं, पता नहीं क्यों नहीं, क्यों नहीं हम डेवलप कर पा रहे। यही सोच की वजह जो आपके अंदर पनप रही है इस टाइम, इसको ख़त्म करने की ज़रूरत है।
नहीं मेरे इसमें तो मैं ये कहूँगा कि इमरान खान साहब की भी गलती है, जो जो जिस वजह से मुल्क में अब जो कंडीशन जो है ना मौजूदा दौर में ख़राब हुई है, तो इमरान खान साहब की गलती है कि जो ना डॉलर को जो था ना, हमने डॉलर को एक जगह पे हमने स्टेबल करना था, इक्विलिब्रियम लेवल पे लेके जाना था, ठीक है।
अच्छा
तो हमने क्या किया कि उस इक्विलिब्रियम लेवल को तक अभी तक अचीव ही नहीं कर पाए हैं।
छीन लिया या कुछ भी मसला, आप जाके ड्रग गोली मारोगे, क्या गवर्नमेंट आपको शाबाश देगी?
गवर्नमेंट शाबाश नहीं देती। मैं बात ये कर रहा हूँ, आप मेरी बात को समझ नहीं पा रहे हैं।
जी
मैं ये कह रहा हूँ कि फ़लस्तीन ने जो हमास के साथ मिलकर जो सेल्फ़ डिफेंस में ये कदम जो उठाया है, क्या ये ठीक है?
मैं आपको वही बता रहा हूँ, आप मेरी बात नहीं समझ रहे।
मुझे इसका हाँ या ना में आंसर।
पहले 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 बात तो सबसे पहले इजराइल रॉकेट किसने दागे थे, इसराइल ने या हमास ने?
हमास ने दागी है ना।
हमास ने दागे है ना। तो भाई जब आप जब यूएन बना हुआ, पूरी दुनिया के रेजोल्यूशन बने।
देखिए देखिए मेरी बात सुने, अब इस बात इस बात में भी आते
यार मेरा टॉपिक आज का था बुलेट्स के ऊपर, मेरे बाइक के ऊपर टॉपिक था, आपने इसको रिलीजन रंग दे दिया भाई, अब इसका जिम्मेदार कौन? इतना टाइम आपने लगवा दिया यार।
आपने खुद लगाया है, आप इस तरफ आ रहे थे तो मैंने कहा आगे थोड़ा सा लेके चलता हूँ फिर आपको, फिर वो welcome, अल्लाह
चलो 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 भाई ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया आपका, thank you so much. आपको अपनी माइंडसेट चेंज करने की ज़रूरत है, हमें अपना माइंडसेट जब तक चेंज नहीं करेंगे।
ऑलवेज बी पॉजिटिव।
हाँ जी, बहुत शुक्रिया।
चलिए दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया और मैं यकीन दिलाता हूं कि इनका माइंडसेट नहीं बदलेगा। बताइए, एमफिल कर रहा है बंदा ये और इसका माइंडसेट आप देख लीजिए। मैं क्यों कहता हूं पाकिस्तानियों को कि इतनी नफरत आप लोगों ने अपने जनरेशन्स में भरी है, वो नफरत भला नहीं करेगी, वो नफरत आपको डुबा रही है, आपको तबाह कर रही है, आपको बर्बाद कर रही है। और आप लोग अभी भी ये बात समझ नहीं पा रहे हैं कि आप क्यों डेवलप नहीं हो रहे हैं, आपकी इकॉनमी क्यों ऐसी है, आपके यहाँ मैन्युफैक्चरिंग क्यों नहीं, आपके यहाँ इन्वेंशंस क्यों नहीं हो रहे, आपके यहाँ रिसर्च क्यों नहीं हो रही। जब इतना दिमाग में कचरा भरा होगा, निगेटिव कचरा भरा होगा, कहां से करेंगे आप लोग पॉजिटिव काम भाई? बच्चे पैदा होते ही मुझे लगता है कि सबसे पहले कान में भी बोलते होंगे भारत तुम्हारा दुश्मन है, हिंदू सिख ईसाई सब तुम्हारे दुश्मन है, सबसे पहले ही कान में फूंकते होंगे आप लोग। तो ऐसा करेंगे तो बच्चा बड़ा होकर यही बनेगा। और फिर कहेंगे कि जी हमें तो कहीं नौकरी नहीं मिलती है, क्योंकि आप कैपेबल नहीं है उसके लिए। आपका, आपकी नॉलेज, आपकी, आपका इल्म उस स्टैंडर्ड का नहीं है। आपके पास डिग्री भले है, लेकिन उस डिग्री के बराबर जो डिग्रियां हैं दूसरे देशों में, वो आपसे उसके बंदे कहीं ज्यादा आपसे अच्छे हैं, कैपेबल हैं। फिर आप कहोगे जी मुसलमानों के साथ तो जी सारी दुनिया साजिश कर रही है, षड्यंत्र कर रही है। फिर विक्टिम कार्ड जो आपका फेवरेट आप लोगों का कार्ड है वो प्ले करना शुरू कर देते हो। तो पहले अपने आप को काबिल बनाइए, इस नफरत को छोड़िए। नफरत छोड़ेंगे तभी कुछ कर पाएंगे। रही बात इनफील्ड बाइक की, रॉयल इनफील्ड की, तो देखिए जी <laughs> वो भी इंडिया की शान है और आज पूरी दुनिया में हमारी बनाई बाइक्स की चर्चाएं चलती हैं। और सिर्फ रॉयल इनफील्ड की बात नहीं है, पता नहीं आप लोगों में से कितनों को पता है, अफ्रीका में हमारी बाइक्स कंपनी ने, भारतीय बाइक कंपनियों ने डेढ़ सौ से ज्यादा चाइनीज बाइक कंपनियों को बोरिया बिस्तर समेटने पर मजबूर कर दिया। क्यों? क्योंकि हम अपने वादे के पक्के हैं, हम ईमानदार हैं, हम दो रुपए ज्यादा कमाने के लिए बेईमानी नहीं करते। हमारा प्रोडक्ट हम पूरी ईमानदारी के साथ बनाते हैं, जो दिखाते हैं वही बनाकर डिलीवर करते हैं। चाइनीज कंपनियां ही नहीं करती। और इसी का नतीजा है कि कई सारी अफ्रीकन कंट्रीज में इंडियन बाइक्स का जलवा है, जलवा, और चाइनीज बाइक्स कंपनियां बंद हो गई। खरीदना तो लोगों ने है, लोगों ने खरीदे, वो चाइनीज बाइक खरीद के झेल रहे हैं, उतने उससे कम पैसे में या उतने ही पैसे में अगर वो इंडियन बाइक खरीदते हैं तो उसकी लाइफ बड़ी होती है, उसको टेक्नोलॉजी ज़्यादा मिलती है, उसको सहूलियतें ज़्यादा मिलती हैं, उसको आ, उसमें सुविधाएं ज़्यादा मिलती हैं, और वो ईजी टू यूज़ है, सर्विस अच्छी है। इसलिए क्योंकि हम ईमानदार हैं, हम अपना काम बहुत ईमानदारी से करते हैं, सबसे बड़ी वजह यही है। और बजाज की हमारी बाइक्स देख लीजिए, आप टीवीएस की बाइक देखिए, आप आ, हीरो की बाइक्स देखिए, और पता नहीं बाकी आप लोगों को एक खबर पता ही नहीं पता है कि आने वाले वक्त में जो हमारी बाइक्स हैं वो और दुनिया भर में ग्लोबली और ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रही हैं। अभी तो हो ही रही हैं, और ज़्यादा एक्सपोर्ट होंगी। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।